हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी? I hope कि आप सभी बहुत बहुत और बहुत अच्छे होंगे। मैं हूँ श्रेया झा और मैं आप सभी का welcome करती हूँ हम सबके favourite YouTube channel JR college पे। ठीक है, जैसे कि हम लोग ने हम लोग पढ़ रहे थे chapter number four the Maharashtra economics. ठीक है, हम लोग क्या पढ़ रहे थे? महाराष्ट्र इकोनॉमिक्स। ठीक है, फर्स्ट लेक्चर में मैंने आप लोगों को एग्रीकल्चर सेक्टर के बता एग्रीकल्चर सेक्टर के बारे में बताया, उसके बाद मैंने आपको इंडस्ट्रीज सेक्टर के बारे में बताया और आज हम पढ़ने वाले हैं सर्विस सेक्टर। ठीक है, अब सर्विस सेक्टर क्या है? जो हम लोगों को सर्विस देता है। ठीक है, क्या है, आओ चलो देखते हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं। Service sector is consist of insurance, tourism and retail banking, education and social service. ठीक है, मतलब क्या वो लोगों को सर्विस देने का काम करता है। ठीक है, किस कौन कौन से चीजों को, इंश्योरेंस को, इंश्योरेंस को सर्विस देता है, ठीक है, टूरिज्म को, रिटेल बैंकिंग को, फिर एजुकेशन को और सोशल सर्विस को। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट क्या है? Service sector include the provision of business as well as financial consumer. मतलब क्या, जो छोटे छोटे बिजनेस है उनको भी और जो बड़े बड़े बिजनेस है, जो बड़े बड़े लेवल पे बिजनेस है उनको भी क्या करता है, सर्विस देने का काम करता है। ठीक है, service sector is the largest employment generating, ठीक है, is the fastest growing sector of the economics. ठीक है, मतलब क्या है सर्विस सेक्टर क्या है, एकदम फास्ट ग्रोइंग है। ठीक है, मतलब क्या एकदम जल्दी जल्दी ग्रो होता है और क्या करता है, हमारे एम्प्लॉयमेंट जो है उसको जनरेट करता है। मतलब क्या, नए नए एम्प्लॉयमेंट को लाता है और क्या ये जो है वो ग्रोइंग सेक्टर ऑफ इकोनॉमिक क्या है, फास्ट है। ठीक है, उसके बाद क्या, the contribute, ये क्या कंट्रीब्यूट करता है, service sector is the gross state domestic product. ठीक है, मतलब क्या ये ग्रॉस स्टेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट को क्या करता है, कंट्रीब्यूट करता है। ठीक है, it has been highest compare to other sector. ठीक है, एक सेक्टर से दूसरे सेक्टर्स को कंपेयर करने में क्या करता है, हेल्प करता है। ठीक है, जब हमारा 2017-18 का सर्वे हुआ था, ठीक है, तो इन्होंने कितना कंट्रीब्यूट किया, 54, 54.5%। कितना किया था, 54.5%। ठीक है, कोर एरिया हैज डेवलप, ठीक है, जो कोर एरियाज थे उसको डेवलप किया किसने, सर्विस सेक्टर ने, इंक्लूडिंग सेटअप्स डाले, ठीक है, नए नए सेटअप्स डाले, नए नए टेक्नोलॉजीज को लाया और हम लोग को क्या न्यू न्यू टेक्नोलॉजी टेक्नोलॉजीज के बारे में बताया। ठीक है, उसके बाद क्या क्या हमारे जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स थे, जो हमारे प्राइवेट यूनिवर्सिटीज थी, जो हमारा IT sectors था, इसको भी इन्होंने क्या किया, बहुत अच्छे से डेवलप किया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। Core area of service sector, ठीक है, कोर एरिया क्या है सर्विस सेक्टर में, ठीक है। फर्स्ट इंफ्रास्ट्रक्चर। अब इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या, ठीक है, इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या, ये क्या है, बेसिक रिक्वायरमेंट है किसके लिए, हमारे इकोनॉमिक्स को डेवलप करने के लिए, ठीक है। कोई भी चीज है, अभी मैं अगर किसी को अच्छी अच्छी चीजें दूंगी तभी लोग मेरे बिजनेस पे आके इन्वेस्ट करेंगे। अभी ऐसे कुछ भी, अभी मैं रोड पे चलते अगर बिजनेस खोल लूंगी, ठीक है, तो कोई कोई बड़ा बिजनेसमैन मेरे बिजनेस में आके इन्वेस्ट करेगा क्या, नहीं करेगा, ठीक है। मतलब क्या इंफ्रास्ट्रक्चर भी बहुत ज्यादा मैटर करता है किसके लिए, हमारे इकोनॉमिक को डेवलप करने के लिए, ठीक है। A sound of infra infrastructure uh, foundation is the key of social economics. Social economics मतलब क्या, हमारा एजुकेशन, हमारा वेलफेयर कैसे डेवलप होगा, हमारे पास अच्छी अच्छी रोड्स, अच्छी अच्छी हाउसेस या अच्छे अच्छे फैसिलिटीज कैसे आएगी, ठीक है, वो किसके तौर पे आएगी, सर्विस के वजह से आएगी, ठीक है। उसके बाद क्या, magnetic attraction of additional investment state state provides, मतलब क्या, वो क्या कर रहा है, लोगों को अट्रैक्ट करता है, क्या करता है, अट्रैक्ट करता है कि वो उसके बिजनेस पे आके इन्वेस्ट करे, इन्वेस्ट इन्वेस्टमेंट करेगा तभी तो हमारा जो सोसाइटी है वो डेवलप होगा। जब इन्वेस्टमेंट करेगा कोई भी, अभी कोई भी बिजनेसमैन है उसके ऊपर, मतलब कोई भी बिजनेसमैन अगर किसी के बिजनेस में इन्वेस्ट करता है, ठीक है, तो वो क्या बिजनेसमैन हर चीज को देखते हुए वहां से चलता है, ठीक है। उसके बाद क्या, infrastructure facilities are necessary to reach to achievement of sustainable economic growth, ठीक है, सस्टेनेबल इकोनॉमिक्स के लिए क्या है वो जरूरी है, ठीक है। कुछ क्लासिफिकेशन है इंफ्रास्ट्रक्चर के। अब इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या, ये हम देखने वाले, ठीक है। एक इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है, और एक क्या है, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर है, ठीक है। अब सोशल मतलब क्या, सोशल मतलब क्या होता है, जो हमारे नेसेसिटीज से रिलेटेड हो, जो हमारे लिए जरूरी हो, जिससे हमारा सोसाइटी डेवलप हो, जिससे हमारी सराउंडिंग क्या हो, डेवलप हो। हमारा एजुकेशन को देखो, ठीक है, अगर एजुकेशन रहेगा, किसी को किसी चीज का नॉलेज रहेगा तभी तो हम किसी चीज की बिजनेस डाल पाएंगे। अब ऐसे ही डाल देंगे तो चलेगा क्या, नहीं। आज जब इतनी बड़ी बड़ी सेक्टर्स जो है वो डेवलप करिए, क्यों, क्योंकि बेसिस ऑफ नॉलेज, ठीक है। फिर क्या इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या आएगा, एनर्जी आएगा, ट्रांसपोर्टेशन आएगा, ठीक है, एक जगह से दूसरी जगह तक माल पहुंचाने के काम आएगा, मतलब one country to another country, one state to another state, ठीक है। उसके बाद क्या, कम्युनिकेशन, ठीक है, कम्युनिकेशन क्या मतलब क्या कि लोगों तक, अभी फॉर एग्जांपल अभी हमारा जो डिजिटल इंडिया है, ठीक है, बहुत सारी चीज लोग फोन में ही देख लेते हैं। अभी पहले का टाइम क्या था, पहले क्या हम लेटेस्ट न्यूज हम लोग को पता चलती थी क्या, नहीं पता चलती थी, क्योंकि क्योंकि हम लोग के पास फोन नहीं था, इंटरनेट नहीं था, ठीक है, इतनी टेलीविजन की फैसिलिटीज नहीं थी, इसके वजह से क्या क्या हुआ था, वो उतना डेवलप नहीं हुआ था। पर आज के टाइम में ये क्या है, आज किधर भी कुछ भी हुआ तुरंत ही हम लोग को फटाफट से न्यूज आ जाता है, नोटिफिकेशन आता है ना सबके फोन पे, ठीक है, कमेंट्स में बताना, ओके।
आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इन इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या, इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर क्या बोलता है, हमारे गुड्स एंड सर्विसेज, जो गुड्स एंड सर्विसेज को एक कंट्री से दूसरे कंट्री या one person to another person जो देता है या लेता है, उससे क्या होता है, हमारा इकोनॉमिक डेवलप होता है, ठीक है। फॉर एग्जांपल अगर मैं मेरी चीज अगर कहीं बाहर देश में जाके बेचूंगी, ठीक है, तो ऑफकोर्स कुछ पैसे तो ज्यादा में बेचूंगी ना, ठीक है, अब कुछ पैसे ज्यादा में बेचूंगी, ठीक है, कुछ ज्यादा नहीं, लोग ज्यादा में ही बेचते हैं, ठीक है। उसके बाद क्या मैं क्या करूंगी, जीएसटी पे करूंगी, उससे क्या होगा, मेरा जो इकोनॉमिक्स है वो क्या होगा, डेवलप होगा, ठीक है। उसके बाद क्या, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर। अब सोशल सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या, ठीक है, ये क्या है, एक एज कंपैरिजन टू ये इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर, ये जो है ना, ये हमारे जैसे हमारे सराउंडिंग को डेवलप करता है, हमारे एजुकेशन को डेवलप करता है, ठीक है, हमारे जो पीने का पानी रहता है उसको डेवलप करता है। पहले के टाइम में क्या अच्छे सप्लाई की जो पानी आती थी उतनी अच्छी क्वालिटीज की आती थी, नहीं आती थी, पर आज के टाइम में बहुत अच्छी क्वालिटीज की आती है। मतलब क्या, ये जो हमारा सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर है ना, ये क्या हमारे ह्यूमन जो हमारी जो ह्यूमन जो लाइफ है ना उसको दर्शाता है, ठीक है। क्या बोलता है कि हम हमारी स्टैंडर्ड को कैसे डेवलप कर सकते हैं, हम हमारी ह्यूमन लिविंग लाइफ को कैसे डेवलप कर सकते हैं, इसके बारे में कौन बताता है, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर बताता है। जैसे कि हमारी लिटरेसी रेट, हमारे देश में कि, कौन कितना लिटरेट है और कौन कितना इनलिटरेट है, इसके बारे में बताता है। हमारे प्रोग्रामिंग करता है, अच्छे अच्छे प्रोग्राम करता है, किसके लिए, एजुकेशन से रिलेटेड, ठीक है, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग एजुकेशन ले और अपने माइंड्स को, अपने नॉलेज को डेवलप कर पाए, ठीक है। उसके बाद क्या, हेल्थ, पब्लिक हेल्थ से भी रिलेटेड बहुत सारी फैसिलिटीज है, ठीक है। फिर हाउस हाउस और ड्रिंकिंग वाटर भी है, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर और सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, measure of development economic infrastructure, ठीक है। ऐसी क्या क्या चीजें हैं, ठीक है, ऐसी क्या क्या चीजें हैं जिससे हमारा जो था वो इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर जो हुआ वो डेवलप हुआ। चलो आओ देखते हैं, ठीक है। Increase to capacity of electric generation, मतलब क्या हमारी जो इलेक्ट्रिसिटी थी वो क्या, उसकी जनरेशन क्या हो गई, ज्यादा हो गई, उससे भी क्या हुआ, हमारा इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ, ठीक है। उसके बाद क्या, नेटवर्क इंप्रूवमेंट प्रोग्राम, ठीक है, एनर्जी कन्वर्सेशन, मतलब क्या जो इलेक्ट्रिसिटी थी उसको बेसिक में बहुत अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स आए। अब अच्छे अच्छे प्रोग्राम्स आए तो क्या हुआ, हमारा हमारा जो इंफ्रास्ट्रक्चर था वो भी क्या हुआ, डेवलप हुआ, ठीक है। उसके बाद क्या, हमारी जो एलपीजी गैस है, ठीक है, अभी हमारी जो एलपीजी गैस है उस पर क्या होता है, सब्सिडीज दिया जाता है, दिया जाता है ना, आप लोग के फोन पे नोटिफिकेशन आता होगा सबके पेरेंट्स के फोन पे, ठीक है, आप लोग एक बार जाके देखना, ठीक है। मतलब क्या, हमारी जो गवर्नमेंट है ना वो क्या करती है, लोगों को सब्सिडीज प्रोवाइड करती है, ठीक है। अब वो डायरेक्ट बेनिफिट क्या करती है, डायरेक्ट बेनिफिट क्या करती है, कंज्यूमर्स को देती है, ठीक है। फिर रोड मैप प्लान्स के तौर पे 2001 से 2021 के बीच में जितने भी सर्वे के हिसाब से जो इम्प्लीमेंट हुई है, जिससे हमारे जो, जो हमारा इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट है उसके बेसिक पे वो कितना हुआ है, हमारा जो रोड्स है वो कितना डेवलप हुआ है, लोगों का टारगेट कितना था और हुआ कितना है, ठीक है। मतलब क्या वो डेवलप कितना हुआ है, 3.37 लाख स्क्वायर किलोमीटर्स क्या हुआ है, हमारा जो रोड मैप है वो क्या हुआ है, डेवलपमेंट हुआ है, ठीक है। और फिर क्या हुआ, हमारे मुंबई और नागपुर में क्या हुआ है, मेट्रो रेलवे स्टेशन बना है, नए नए स्टार्टअप्स होने लगे। अब नए नए, अब देखो जैसे ही मेट्रो आया, ठीक है, पहले ट्रेन था उसके बाद मेट्रो आया, ये क्या नई नई स्कीम जो थे जो हमारी गवर्नमेंट ने प्लान किया था उसको क्या क्या इम्प्लीमेंट किया, ठीक है। उसके बाद क्या महाराष्ट्र डेवलपमेंट पॉलिसी निकाली, जिससे हमारे जो पोर्ट्स थे, मतलब क्या हमारी जो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट जो कंट्रीज थी उसको भी और डेवलप किया, ठीक है। ये थे हमारे इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर के कुछ मेजरमेंट जिससे हमारी जो इकोनॉमिक्स थी वो क्या हो गई, बहुत अच्छे तरीके से डेवलप हो गई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, measurement undertake to develop the social infrastructure, ठीक है। सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर मतलब क्या, अब एजुकेशन आएगा, हेल्थ आएगा, हमारी ड्रिंकिंग वाटर आएगी, हाउस आएगी, लिटरेसी आएगी, ठीक है, ये सब क्या आएगा, सोशल में आएगा। तो हम पढ़, पहले क्या पढ़ने वाले हैं, एजुकेशन पढ़ने वाले हैं। क्या पढ़ने वाले हैं, एजुकेशन, ठीक है। अब एजुकेशन क्या है, अब नॉर्मली देखा जाए तो सबको पता है कि एजुकेशन क्या है, ठीक है। एजुकेशन क्या है, एक एक इंपॉर्टेंट पार्ट है हमारे लाइफ का, ठीक है। आज कोई भी चीज है विदाउट नॉलेज पॉसिबल है क्या, ठीक है, कुछ भी पॉसिबल नहीं है। हर इंसान चाहता है कि मेरे पास अच्छी से अच्छी नॉलेज हो, जिस मेरे पास जितना अच्छा नॉलेज रहेगा मैं उतना अच्छा अर्निंग कर सकता हूँ, और मैं जितना अच्छा अर्निंग कर सकता हूँ मेरे मैं उतना ही टैक्स पे करूंगा, उससे क्या होगा, हमारी जो इकोनॉमिक्स हो जाएगी वो क्या हो जाएगी, डेवलप हो जाएगी, ठीक है। हर इंसान चाहता है कि मैं एजुकेटेड रहूं, ठीक है। ऐसे बहुत कम इंसान रहते हैं जिसको मतलब एक टाइम तक तो लोगों को लगता है कि पढ़ना ही नहीं चाहिए, सब फालतू है, पर एक टाइम आने के बाद लोगों को एजुकेशन की रियल मीनिंग्स पता चलती है, ठीक है। ये क्या है, एक इंपॉर्टेंट पार्ट है किसका, ह्यूमन नीड्स की, ठीक है। हमारी क्या है, एक इंपॉर्टेंट पार्ट, एक बेसिक नीड्स है, ठीक है। क्या है बेसिक नीड, एजुकेशन, ठीक है। उसके बाद क्या, ये क्या है, हमारे जो सोशल इकोनॉमिक्स डेवलपमेंट है उसको क्या करता है, डेवलप करता है, ठीक है। उसके बाद क्या, एनी कंट्रीज मतलब मैक्सिमम परसेंटेज ऑफ पॉपुलेशन है वो क्या करती है, हमारे इंडिया को क्या करती है, डेवलप करती है, किसके थ्रू, हमारे एजुकेशन सिस्टम के थ्रू, ठीक है। उसके बाद क्या, the state the state of Maharashtra is implement various education scheme, मतलब क्या बहुत सारे एजुकेशन स्कीम्स निकाले गए, बहुत अच्छी अच्छी पॉलिसीज निकाली गई, जिससे लड़कियों लोग को बहुत छूट मिलने लग गई, लड़के लोग को भी मिलता है, उन लोग को स्कॉलरशिप पे मिलता है, और लड़की लोग को भी स्कॉलरशिप पे ही मिलता है, पर बेसिक लड़कियों जो होती है जो पुअर फैमिली से बिलोंग करती है वो लोग को क्या होता है, जैसे एस टी ये ओबीसी ये सब कास्ट वालों को क्या होता है, बहुत सारी इतनी रेस्ट्रिक्शन नहीं होती है जितनी ओपन कास्ट वाले को होती है, ठीक है। मतलब क्या, अभी कोई भी हम लोग कॉलेजेस में जाते हैं, ठीक है, तो जो नीचे कास्ट के स्टूडेंट रहते हैं उसको क्या होता है, वो जो नीचे कास्ट के स्टूडेंट होते हैं वो लोग को उतना ये नहीं किया जाता है, पर जो ओपन कास्ट के लोग होते हैं वो लोग को ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, ठीक है, क्योंकि वो लोग को पूरे पचास के पचास हज़ार रुपये भरने होते हैं और जो नीचे कास्ट के लोग होते हैं वो लोग छः सात हज़ार में अपना पढ़ाई कंप्लीट कर लेते हैं, ठीक है। तो मतलब क्या ओपन कास्ट वाले लोग को थोड़ी जलन तो होती है ना, ठीक है। मतलब क्या हमारी जो नई नई स्कीम्स आने लग गई जिससे हमारा जो एजुकेशन था वो क्या होने लग गया, बहुत ज़्यादा डेवलप होने लग गया। अब बहुत ज़्यादा डेवलप होने लग गया तो क्या, ठीक है, लोग पहले क्या लोग सोचते थे कि लड़कियों को नहीं पढ़ाना चाहिए, ठीक है, नहीं पढ़ाना चाहिए क्योंकि बहुत पैसा लगता है, पैसा लगता है, और पहली बात तो लड़कियों को बाहर जाने भी नहीं मिलता था इतना, आज जितना मिलने लग गया है, ठीक है। मतलब क्या नई नई स्कीम्स की वजह से हमारी जो गर्ल्स लोग की भी जो फैसिलिटीज थी वो भी बहुत ज़्यादा डेवलप हुई, ठीक है। और नए नए स्कीम्स के आने की वजह से और भी बहुत सारे लोग थे जो मोटिवेट होने लग गए किसके तरफ, एजुकेशन के तरफ, ठीक है। ऐसे four education, four level of education in the in our country, ठीक है। कितने हैं, फोर, ठीक है। फर्स्ट क्या है, प्राइमरी, ठीक है, प्राइमरी प्राइमरी सेक्टर तो आप लोग ने पढ़ा होगा, ठीक है, प्राइमरी क्लास, सेकेंडरी क्लास, ठीक है, हायर सेकेंडरी और हायर एजुकेशन, ठीक है। ये हम लोग पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट लेक्चर में, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। अगर मेरी वीडियोस आप लोगों को अच्छी लग रही है तो लाइक करिए, शेयर करिए और अच्छे अच्छे कमेंट्स करिए, और कोई भी डाउट हो इस चैप्टर से रिलेटेड तो बिंदास होके कमेंट करिए, ठीक है। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फटाफट से, और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो के साथ, ठीक है। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you.